आज हम इस वीडियो में जानेंगे एसएससी में ओटीआर रजिस्ट्रेशन आप कैसे करेंगे, क्योंकि ये कंपलसरी है, सभी कैंडिडेट को ये रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। अगर आप दसवीं पे ये रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो आपको आगे अपने एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए सिर्फ क्वालिफिकेशन को मेंशन करना पड़ेगा, बाकी सारी इन्फॉर्मेशन डिटेल्स आपके ओटीआर रजिस्ट्रेशन की जो डिटेल्स है वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। तो कैसे आप ओटीआर रजिस्ट्रेशन करेंगे इसके बारे में हम यहाँ पे प्रोसेस देखेंगे। जिनको भी एसएससी में ओटीआर रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट करना है वो इस वीडियो को कंप्लीट देखिए, ताकि आपके जो भी सवाल है वो आपको यहाँ पे मिल जाए। तो चलिए गाइस इस वीडियो को शुरू करते हैं। ये फॉर्म फिल करने के लिए सबसे पहले आपको एसएससी के Official Website पर विजिट करना है। ये आपको गूगल या किसी भी ब्राउज़र में सर्च करनी है। इसके बाद आप इस पेज पर विजिट कर जाएंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है लॉगिन या रजिस्ट्रेशन, आपको जस्ट इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको लॉगिन करने का ऑप्शन मिलता है। इसमें आपको दो प्रकार से लॉगिन करने का ऑप्शन मिलेगा, एक रजिस्ट्रेशन नंबर के द्वारा और एक यूज़र आईडी और पासवर्ड के द्वारा। तो आपने रजिस्ट्रेशन किया है तभी आप ये डिटेल्स को लिखेंगे, नहीं तो आपको सबसे पहले इसमें रजिस्ट्रेशन करना है। तो यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन का आपको ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने वन टाइम रजिस्ट्रेशन यानी कि ओटीआर रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन जो है वो शो हो जाता है। ये सारे ऑप्शंस आपको एक एक करके फिल करने पड़ेंगे। यहाँ पे आपको कंटिन्यू का बटन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। ये फॉर्म देखिए सभी कैंडिडेट को जरूरी है, क्योंकि अगर आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तभी आप कोई भी वैकेंसी को फिल कर सकते हैं। फिलहाल इस समय SSC CPO constable sub inspector की पोस्ट एक्टिवेट किया गया है। सबसे पहले आपके पास यदि आधार नंबर है तो यहाँ पे आप यस करेंगे। यस करने के बाद यहाँ पे आपको 12 अंक की आधार नंबर मेंशन करनी है और वही अंक दोबारा से यहाँ पे आप लिख लेंगे। इसके बाद आपको नीचे आना है। अगर आपने आधार नहीं सिलेक्ट किया है तो कोई भी आप यहाँ पे आईडी सिलेक्ट करेंगे। जो भी आईडी आप सिलेक्ट किए रहेंगे उस आईडी का यहाँ पे आपको नंबर मेंशन करनी है। इसके बाद यहाँ पे कैंडिडेट का नाम लिखना है। दसवीं के सर्टिफिकेट में जिस प्रकार से नाम लिखा रहेगा वही लिखेंगे। आपके नाम में मिस्टर, मिसेस, श्रीमती, डॉक्टर, प्रोफेसर ये सब कुछ यूज नहीं करनी है। जो भी आप यहाँ पे नाम लिखेंगे वही नाम दोबारा से यहाँ पे आप लिख लेंगे। आपका नाम हाई स्कूल या किसी भी स्कूल में चेंज हुआ है तो यहाँ पे आप यस करेंगे और वो नाम आप यहाँ पे मेंशन करेंगे और वही नाम दोबारा से वेरीफाई कर लेंगे। नाम कभी भी चेंज नहीं हुआ है तो यहाँ पे आप नो करेंगे तो ऑप्शन हाइड हो जाएगा। इसके बाद आपको अपने कैटेगरी को सिलेक्ट करना है कि आप मेल हैं या फीमेल हैं। इसके बाद दोबारा से आपको वेरीफाई कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ मेंशन करनी है। आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक कैलेंडर शो हो जाएगा। नहीं शो होता है तो यहाँ पे आप क्लिक करके कैलेंडर को शो करके अपने डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे आप मेंशन कर लेंगे। जो भी आप डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे लिखेंगे वही सेम डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे भी आपको सिलेक्ट कर लेनी है। इसके बाद यहाँ पे अपने पिता का नाम लिखेंगे। आपके पिता के भी नाम में डॉक्टर, प्रोफेसर, श्रीमती या मिस्टर ये सब कुछ यूज नहीं करनी है। जो आपके पिता का नाम यहाँ ऊपर ऑप्शन में लिखे हैं सेम वही नाम दोबारा यहाँ पे लिख लेनी है। इसके बाद यहाँ पे माता का नाम लिखना है और वही नाम दोबारा से यहाँ पे लिखना है। इसके बाद टेंथ की क्वालिफिकेशन कंपलसरी है, सबसे पहले आपको यहाँ पे क्लिक करना है।
आपको यहाँ पे बोर्ड को सिलेक्ट करना है कि किस बोर्ड से आप क्वालिफाइड किए हैं और वही बोर्ड यहाँ पे आप दोबारा से मेंशन करेंगे। इसके बाद दसवीं की जो रोल नंबर है वही रोल नंबर यहाँ पे लिखेंगे और उसे यहाँ पे दोबारा से वेरीफाई कर लेंगे। पास होने की ईयर आपको यहाँ पे सिलेक्ट करनी है और उसके बाद वही ईयर दोबारा से यहाँ नीचे आप सेलेक्ट करेंगे। आपके पास हाईएस्ट क्या क्वालिफिकेशन है वो आप इसमें सेलेक्ट करेंगे। अगर आपके पास सिर्फ दसवीं ही क्वालिफिकेशन है तो आप दसवीं को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर लिखना है और यहाँ पे ईमेल एड्रेस लिखनी है। मेल आईडी और मोबाइल नंबर लिखते ही यहाँ पे आपको दो बटन मिल जाती हैं सेंड ओटीपी का, आपको इन दोनों बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद मोबाइल नंबर पर और मेल आईडी पर आपको ओटीपी सेंड किया जाता है। ओटीपी आपको मेंशन करनी पड़ेगी। ओटीपी लिखने के बाद वैलिडेट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सक्सेसफुल वेरीफाई हो जाएगा। इसी प्रकार मेल आईडी को भी वेरीफाई कर लेना है। इसके बाद यहाँ सेव एंड नेक्स्ट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके जो ओटीआर रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुल कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पे ओके के ऑप्शन पे क्लिक करके आप यूजर आईडी और पासवर्ड को बनाएंगे। यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर भी प्रोवाइड कर दी जाएंगी, आपको मिल जाएंगी। यहाँ आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद कुछ इस प्रकार से ये ऑप्शंस आएगा। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर आप लिखेंगे। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर या मेल आईडी पे जो पासवर्ड मिला रहेगा वो पासवर्ड यहाँ पे लिखेंगे। नीचे आपको सिक्योरिटी या कैप्चा कोड मिलेगा, आपको इस बॉक्स में लिखनी है। इसके बाद यहाँ पे आपको बटन मिलता है साइन अप का, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद न्यू पासवर्ड आपको सेट करने का ऑप्शन मिलेगा। आपका पुराना पासवर्ड क्या है वो यहाँ पे लिखेंगे, नया पासवर्ड यहाँ पे आप मेंशन करेंगे। पुराना पासवर्ड आपको मोबाइल नंबर या मेल आईडी पर मैसेज के रूप में आपको सेंड किया जाएगा। इसके बाद आपको नीचे आना है, इसमें आप 8 से 16 कैरेक्टर का पासवर्ड बना सकते हैं, सभी कैरेक्टर यूज करेंगे। इसके बाद नीचे आपको सेम पासवर्ड दोबारा से मेंशन कर लेनी है और यहाँ नीचे आ जानी है। आपको एक क्वेश्चन सेलेक्ट करनी है, इनमें से आप कोई भी क्वेश्चन को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आंसर लिखेंगे। आप चाहे तो अपना नाम भी यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं क्वेश्चन को सिलेक्ट करके। इसके बाद दोबारा से आप यहाँ पे क्वेश्चन सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद आपको उसका आंसर यहाँ पे आप मेंशन करेंगे। इसके बाद यहाँ सेव एंड नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे आपको जो पासवर्ड है वो सक्सेसफुल कंप्लीट हो जाएगा, पासवर्ड रीसेट हो जाएगा। अब आपको लॉगिन करना पड़ेगा, तो यहाँ पे आप नए पासवर्ड के द्वारा लॉगिन करेंगे। तो यहाँ पे आपको अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और अपना नया जो पासवर्ड बना है वो लिख के अपने डिटेल्स को लिख के यहाँ लॉगिन के बटन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको अपने एडिशनल डिटेल्स को मेंशन करनी है, यहाँ पे क्लिक करना है। आपकी कौन सी कैटेगरी है वो कैटेगरी यहाँ पे आप मेंशन करेंगे और अपने कैटेगरी को दोबारा से यहाँ पे आप सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद अपने नेशनैलिटी को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। अगर आप इंडिया के निवासी रहते हो तो इंडिया सेलेक्ट करेंगे, अगर आप कहीं और के निवासी रहेंगे तो वो आप इसमें लिख सकते हैं। इसके बाद आइडेंटिफिकेशन विजुअल मार्क मेंशन करनी है। अगर कोई भी बॉडी में पहचान नहीं है तो यहाँ पे आप नो मार्क भी मेंशन कर सकते हैं।
अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है तो यहाँ पे आप येस करेंगे और यहाँ पे डिसेबिलिटी की डिटेल्स मेंशन करनी है। अगर आप नहीं है तो नो के ऑप्शन पे सिलेक्ट करेंगे, ऑप्शन जो है वो हाइड हो जाएगा। इसके बाद आपको नीचे करनी है, अपना कंप्लीट यहाँ पे एड्रेस लिखेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे एक बटन मिलता है, आप अगर सेम पते पर रहेंगे यहाँ पे क्लिक करेंगे, आपकी एड्रेस कॉपी होकर नीचे ऐड हो जाएगा। किसी और पते पर रहेंगे तो आप यहाँ नो के ऑप्शन पे क्लिक करके अपना एड्रेस मेंशन करेंगे। इसके बाद सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे, ये डाटा आपका सक्सेसफुल वेरीफाई हो जाएगा। ओके के बटन पे आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको डिक्लेरेशन को एक्सेप्ट करनी है। यहाँ आपको डिक्लेयर के ऑप्शन पे क्लिक करना है, चाहे तो आप प्रीवियस चेक करने के लिए यहाँ पे क्लिक करके अपने डिटेल्स को भी चेक कर सकते हैं। इस पेज को प्रिंट करना चाहेंगे तो यहाँ प्रिंट के ऑप्शन पे क्लिक करके प्रिंट कर सकते हैं, चाहे तो आप इसे पीडीएफ में सेव करके रख सकते हैं। इसके बाद डिक्लेयर के ऑप्शन पे क्लिक करना है, क्लिक करते ही सक्सेसफुल वेरीफाई हो जाएगा। इसके बाद ओके के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा आपके सामने ऑप्शन शो होगा, ये डैशबोर्ड है। अब इसके बाद आपको फॉर्म को फिल करना होगा, तो आपको नीचे करना है, आपको यहाँ पे फॉर्म की सारी इन्फॉर्मेशन डिटेल्स यहाँ पे दिखाया जाएगा। अप्लाई करने के लिए यहाँ पे आप अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करके फॉर्म को फिल कर सकते हैं। सो गाइस, वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आप लोग को पसंद है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। ओके गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।